बाबा कहिया ले दिवई नौकरी हमरो के सरकारी। फारम भरत भरत भोला, फारम भरत भरत भोला, आ जाई तन पे बुढ़ारी। बाबा कहिया ले दिवई नौकरी हमरो के सरकारी। बाबा कहिया ले दिवई नौकरी हमरो के सरकारी।
नमस्कार भाइयों, the knowledge care में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और अब की बार वर्दी त्योहार में मैं आज एक बहुत बड़ी वैकेंसी लेकर आया हूं और ये वर्दी वाली ही वैकेंसी है। जी हाँ, ये एसएससी के द्वारा ये आपका दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की भर्ती आई है और बहुत बड़ी वैकेंसी आई है। तो इस इस बार आपको वर्दी ले लेना है, मौका नहीं चूकना है। तो आइए बात करते हैं इस वैकेंसी के बारे में। तो ये मेल एंड फीमेल दोनों के लिए है दिल्ली पुलिस कांस्टेबल, और आज से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा। आज एक अगस्त है, एक अगस्त 2020 से ये सात अगस्त सॉरी आपका सात सितंबर 2020 तक आप क्या कर सकते हैं, एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है सबमिट रिसिप्ट एप्लीकेशन के लिए वो सात अगस्त 2020 तेईस बज के तीस मिनट तक, यानी साढ़े ग्यारह बजे रात तक आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ऑनलाइन फ़ी पेमेंट का आपका नौ अगस्त नौ सितंबर 2020 तक का डेट है। और अगर आप ऑफलाइन चालान के माध्यम से पैसा जमा करते हैं तो उसके लिए 11 सितंबर तक आप जमा कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं एग्ज़ाम कब कब होंगे। तो एक्सपेक्टेड डेट है 27 नवंबर 2020 से आपका 14 दिसंबर 2020 तक। हालांकि ये संभव नहीं है, इसमें चेंजिंग हो सकता है, लेकिन आप जो एसएससी का जो इंडिकेशन है उसके आधार पर ही अपनी तैयारी करेंगे, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। चलिए आइए बात करते हैं आगे, इस वैकेंसी के डिटेल्स जानते हैं। सबसे पहला तो पे स्केल क्या है, बहुत अच्छा खासा पे स्केल है, लेवल थ्री है। लेवल थ्री का पेमेंट है आपका इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ तक का आपका पे स्केल रहेगा। आइए वैकेंसी की बात करते हैं। तो ये काफ़ी बहुत बड़ी वैकेंसी है, अच्छी खासी सीट अवेलेबल है। कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव मेल के लिए आपका सोलह से इक्यासी जनरल कैटेगरी वालों के लिए है, तीन सौ तैंतालीस आपका इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए है, ओबीसी के लिए छः सौ बासठ है, पाँच सौ नब्बे सीटें एससी के लिए है, एक सौ संतावन एसटी के लिए है। टोटल सीटें तीन हज़ार चार सौ तैंतीस कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव मेल के लिए है। अब आइए एक्स सर्विसमैन के लिए जो सीटें हैं कुल दो सौ छब्बीस हैं, जिसमें चौरानवे जनरल, उन्नीस इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, ओबीसी के लिए सैंतीस, एससी के लिए बावन और एसटी के लिए चौबीस है।
अब उसके बाद बात करते हैं constable executive male ex serviceman commando के लिए, उनके लिए सीट है तिरानवे, उन्नीस सीटें हैं जनरल के लिए, सॉरी तिरानवे सीटें जनरल के लिए, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए उन्नीस, ओबीसी के लिए सैंतीस, एससी के लिए सड़सठ, एसटी के लिए सत्ताईस, टोटल है दो सौ तैंतालीस सीट। अब आइए कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव फीमेल, तो इनका कमांडो के लिए नहीं है, सिर्फ एग्जीक्यूटिव के लिए, कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव के लिए है। नौ सौ तैंतीस सीटें जनरल के लिए, दो सौ दो सीटें इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, ओबीसी के लिए तीन सौ सतासी, एससी के लिए तीन सौ अट्ठाईस, एसटी के लिए चौरानवे, कुल महिलाओं के लिए सीट है उन्नीस सौ चौवालीस। और टोटल जो वैकेंसी है वो है आपका पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस। तो काफ़ी बड़ी वैकेंसी है और इस बार आपको बन ही जाना है, ऐसा मोटिव लेकर चलना है और उस तरह की तैयारी करनी है। अब चलिए बात करते हैं तो क्या होना चाहिए। सिटीजनशिप तो मस्ट बी इंडियन होना चाहिए, होना ही चाहिए। एज लिमिट क्या है तो अठारह से पच्चीस, यानी कि एक आपका एक सात यानी एक जुलाई दो हज़ार बीस तक आपका एज कितना हो जाना चाहिए, आप अठारह साल के हो जाने चाहिए। और ये देख लीजिए आपका जो क्रूशियल डेट है, डेट ऑफ बर्थ, वो भी मेंशन है कि आपका जन्म दो सात यानी कि दो जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे से पहले और एक जुलाई दो हज़ार दो के बाद नहीं हुआ हो। आप अपना डेट ऑफ बर्थ देख लें कि आपका डेट ऑफ बर्थ जो है वो दो सात यानी दो जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे के पहले ना हुआ हो और दो हज़ार दो के बाद ना हुआ हो, ठीक इसके बीच का हो। जैसे आपका मान लीजिए उन्नीस सौ छियानवे का है, उन्नीस सौ संतानवे का है, उन्नीस सौ अंठानवे का है, निन्यानवे है, दो हज़ार एक है, दो हज़ार दो तक चलेगा, एक जुलाई दो हज़ार दो तक चलेगा। चलिए अब आगे बात करते हैं। एज रिलैक्सेशन तो पाँच साल मिलता है एस सी एस टी को, तीन साल ओ बी सी को, पाँच साल मिलता है स्पोर्ट्स पर्सन को, दस साल मिलता है स्पोर्ट्स पर्सन को, ठीक है। चलिए डेट ऑफ बर्थ जो आपका मान्य होगा वो आपका मैट्रिक का होगा। अब आइए आगे बात करते हैं, फ्रेश कैंडिडेट की हम बात करेंगे, बने रहिए हमारे साथ। अब की बार वर्दी तो हार है ना। चलिए क्वालिफिकेशन क्या है तो क्वालिफिकेशन जानना ज़रूरी है। टेन प्लस टू यानी कि अगर आप 12th पास हैं, अगर आपने इंटरमीडिएट किया है तो आप क्या कर सकते हैं, इस फॉर्म को फिलअप बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल फिलअप कीजिए। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है आपका 12th पास है, ठीक है। उसके बाद Sons daughters of serving retired और deceased Delhi police constable personnel, multitasking staff, जो भी मल्टीटास्किंग स्टाफ से रिटायर किए हैं दिल्ली पुलिस से वो भी फॉर्म भर सकते हैं। Bandsman, buglers, mountain mounted constables, drivers, dispatch riders, ये सब इसके लिए भर सकते हैं। सिर्फ दिल्ली पुलिस के लिए भर सकते हैं, कमांडो के लिए नहीं। चलिए, male candidate must possess valid driving licence होना चाहिए। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपके पास लाइट मोटर व्हीकल यानी कि मोटरसाइकिल और कार, चार चक्का और दो चक्का का क्या होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। On the date of PE यानी कि आपका जो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा या फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा उस दिन आपको ये आपका अपना ड्राइविंग लाइसेंस आपको दिखाना होगा। Candidates who have not acquired, तो ये बहुत बड़ी समस्या है, इशू है, तो देख लीजिए जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस है वो इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। और तो काफ़ी समस्यास्पद है, बहुत पैसे लग रहे हैं दलाल के थ्रू बनाने में, लगभग छः सात हज़ार लग रहे हैं, ऐसे तो बन ही नहीं पाएगा आपका ईजिली। अगर बना हुआ है आपका तो बहुत बेटर है। Candidates who have not acquired the essential educational qualification as on the stipulated date will not be eligible and need not apply. अगर आपका क्वालिफिकेशन इस डेट तक कंप्लीट नहीं है, यानी कि 1 जुलाई 2020 तक नहीं है कंप्लीट, तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं करें, इसके लिए आप एलिजिबल नहीं है, तो आपको ज़रूरत नहीं है अप्लाई करने की, क्योंकि बाद में भी आपको डिबार्ड कर दिया जाएगा, छांट दिया जाएगा। ठीक है, जो N C C सर्टि सी सर्टिफिकेट जिनके पास है उनको पाँच परसेंट का बोनस मार्क्स मिलेगा। जो बी जिनके पास N C C B certificate है उनको तीन परसेंट का बोनस मार्क्स मिलेगा, और जो N C C A certificate वाले हैं उनको दो परसेंट का बोनस मार्क्स मिलेगा। तो एन सी सी सर्टिफिकेट का फ़ायदा है। अब अप्लाई कैसे होगा, तो अप्लाई के लिए आप S S C dot N I C dot in पर जाएँ, वहाँ लॉगिन करें। अगर आप नए पहली बार रजिस्टर हो रहे हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, न्यू रजिस्ट्रेशन। एप्लीकेशन फ़ी क्या है, डेढ़ सौ रुपया, सॉरी मात्र सौ रुपया फ़ीस है। और जो S C S T S C S T category हैं या महिला कैंडिडेट हैं उनके लिए कोई फ़ीस नहीं है। Women candidates in all categories, चाहे वो जनरल हैं चाहे ओबीसी है, महिला कैंडिडेट है तो उनको पैसा नहीं लगेगा। और S C S T male female all candidates will be exempted from payment of fee, यानी कि उनको फ़ी नहीं देना है। पेमेंट कैसे होगा, तो आप नेट के माध्यम से कर सकते हैं, और या आप या master card, Maestro, RuPay, credit card, Bhim UPI, net banking, इन सब के माध्यम से आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप ऑफलाइन चालान एसबीआई के माध्यम से भी जमा कर सकते हैं। वो इलॉजिकल है इस समय इस संदर्भ में, क्योंकि आपके पास ज़रूर एटीएम कार्ड होगा ही, उससे आप पेमेंट करें, बड़ा इजीली हो जाता है। तो ऑनलाइन फ़ी आप नौ नौ यानी कि नौ सितंबर 2020 तक कर सकते हैं। चालान के माध्यम से 11 सितंबर 2020 तक, दो दिन एक्स्ट्रा मिलेगा आपको समय।
अगर किसी ने फ़ी पेमेंट नहीं किया तो उनका इनकम्प्लीट माना जाएगा payment status. Candidates who are not exempted from fee payment must ensure that their fee has been deposited with SSC। जिनको फ़ी पेड करना है वो आश्वस्त होने कि उन्होंने फ़ी पे पे किया है या नहीं, नहीं तो उनको उनका अनकम्प्लीट हो जाएगा फॉर्म और आगे की प्रोसेस रुक जाएगी। ठीक है, अगर मान लीजिए पेमेंट हुआ, पेमेंट कट गया, अगर आपका स्टेटस दिखा रहा है इनकम्प्लीट तो 24 घंटे में आपका वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चिंता ना करें। सेंटर कहाँ होगा एग्जामिनेशन सेंटर, तो देख लीजिए। अगर आप सेंट्रल रीजन से है तो भागलपुर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, आगरा, बरेली, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, प्रयागराज और वाराणसी। तो सेंट्रल रीजन यानी बिहार और उत्तर प्रदेश का ये रीजन पड़ता है। ईस्टर्न रीजन में आपका Andaman Nicobar island, Jharkhand, Orissa, Sikkim and West Bengal पड़ता है। तो आप देख लें अपने एरिया के हिसाब से आप सेंटर को चूज करें। आपको तीन ऑप्शन दिए जाएंगे कि आप कौन सा सेंटर रखना चाहते हैं, और हालांकि पहला या दूसरा ऑप्शन आपको मिल जाता है एग्ज़ाम सेंटर के रूप में, यानी कि जो आप पहला ऑप्शन चूज करते हैं वो मिल सकता है। तो ये है आपका एग्जामिनेशन सेंटर की बात। अब आइए स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करते हैं। तो examination will consist of a computer based exam, CBE, computer based exam होगा आपका। और physical endurance and measurement test जो है followed by the medical examination of the recommended candidate. जो कैंडिडेट पास करेंगे उन्हें बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए और मेडिकल के लिए। जो आपका स्कोर है उसी के आधार पर मेरिट बनेगा। अगर कैंडिडेट मल्टीपल शिफ्ट में है तो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी, जो कि रेलवे में अप्लाई अपनाई जाती है और आज तक किसी को समझ में आता नहीं है, किसी का बढ़ जाता है, किसी का कम जाता है। 100 प्रश्न पूछे जाएंगे एग्जाम के सिलेबस क्या होगा तो 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, 100 मार्क्स का एग्जाम होगा आपका, जिसमें आपका जनरल नॉलेज और करंट अफेयर से 50 क्वेश्चन रहेंगे, तो बहुत बड़ा पोर्शन है ये और इसकी तैयारी हमारे चैनल से आप कर सकते हैं। रीजनिंग 25 प्रश्न 25 मार्क्स के, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि मैथमेटिक्स आपका 15 प्रश्न 15 मार्क्स के, और आपका कंप्यूटर के बारे में 10 प्रश्न रहेंगे कंप्यूटर से जुड़े हुए, तो ये 10 मार्क्स के होंगे। टोटल आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा और आप डेढ़ घंटे में 100 प्रश्न को सॉल्व करेंगे, ये आपका 100 मार्क्स का होगा। हम उम्मीद करेंगे कि आप जितना अच्छा से अच्छा स्कोर करें। क्या कोई निगेटिव मार्किंग है? तो हाँ, निगेटिव मार्किंग है 0.25 का, वन बाई फोर्थ आपका काट लिया जाएगा। अगर एक गलत देते हैं तो आपका एक चौथाई मार्क्स काट लिया जाएगा। क्वेश्चन किस फॉर्म में होगा तो वो इंग्लिश और हिंदी दोनों फॉर्म में होगा। Tension not not at all. Answer key जारी कर दिया जाएगा। अगर आंसर की पर आपको डाउट होता है तो आप एक सौ रुपया पेमेंट करके चैलेंज कर सकते हैं। ठीक है, सिलेबस क्या होगा, तो सिलेबस देख लीजिए, जनरल नॉलेज, करंट अफेयर होगा, इसमें आपका सारा ये सिलेबस है और इसमें आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी ये सब सब पढ़ना है आपको। रीजनिंग का भी सिलेबस देख सकते हैं, न्यूमेरिकल एबिलिटी, मैथमेटिक्स का सिलेबस यही है जो कॉमन रहता है सबका। इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा है आपका कंप्यूटर का, तो इसमें आपको M S Word, M S Excel और communication, internet, W W W and web browser, इन सब का क्या है कॉमन नॉलेज रखना है। यूज़ इनका जो है वो जनरल नॉलेज का रखना है, इसका डीपली नॉलेज नहीं रखना है। The question paper shall be matriculation level, matric के लेवल का आपका पेपर होगा, कोई भास नहीं होगा। अब आइए फिजिकल टेस्ट की बात करते हैं, तो physical endurance and measurement test क्या होगा, तो आपका आपको छः मिनट में रेस लगानी है अगर आप तीस साल तक के हैं, ठीक है, तो छः मिनट में। और लॉन्ग जंप आपका तीस चौदह फीट करना है, हाई जंप आपको पौने चार फीट करना है, चार फीट से तीन इंच कम। अगर आपकी उम्र तीस से चालीस है, यानी कि कुछ जो है वो आ, उनके लिए होगा जो लोग आ, क्या हैं ऑलरेडी किसी जॉब से रिटायर होकर आए हैं, तो तीस से चालीस है तो सात मिनट आपके लिए, तेरह फीट का आपका लॉन्ग जंप और साढ़े तीन फीट हाई जंप, ठीक है। मेल कैंडिडेट के लिए ये था। अगर चालीस से ऊपर है तो आठ मिनट में आपको सोलह सौ मीटर, बारह फीट का लॉन्ग जंप और हाई जंप आपको तीन फीट तीन इंच करना है। अब आइए कितनी हाइट होनी चाहिए, तो मिनिमम 170 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। तो आप अपना हाइट नाप लें और तभी आप इस फॉर्म को फिलअप करें। पाँच सेंटीमीटर का छूट दिया जाएगा जो पहाड़ी क्षेत्र से हैं, पाँच सेंटीमीटर एसटी कैंडिडेट को छूट दी जाएगी और पाँच सेंटीमीटर उनको छूट दी जाएगी जो रिटायर हुए हैं दिल्ली पुलिस मल्टीटास्किंग स्टाफ से या पर्सनल से। सीना क्या होगा आपका, तो इक्यासी सेंटीमीटर होगा और एक्सपेंशन के साथ यानी चार सेंटीमीटर आपको डिफरेंस रखना है, तो इक्यासी से पचासी होगा। पाँच सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन यानी कि छिहत्तर होना चाहिए पहाड़ी एरिया वाले कैंडिडेट के लिए, और पाँच सेंटीमीटर की छूट एसटी कैंडिडेट को दी जाएगी। फिर पाँच सेंटीमीटर की छूट उनको दी जाएगी जो Delhi police multi star tasking staff से रिटायर्ड हुए। अब आइए फीमेल कैंडिडेट की बात कर लेते हैं। तो महिलाओं आपके लिए क्या है, तो आपके लिए देख लीजिए आठ मिनट में आपको सोलह सौ मीटर की रेस लगानी है। फ्रेश कैंडिडेट हैं आप तो दस फीट का आपका लॉन्ग जंप होगा और तीन फीट आपको हाई जंप करना होगा। अगर आप रिटायर हुए हैं यानी कि तीस से चालीस की एज है तो नौ मिनट में आपको सोलह सौ मीटर दौड़ना है, आपको नौ फीट का हाई जंप लॉन्ग जंप करना है और हाई जंप पौने तीन फीट करना है। अगर चालीस से ऊपर की उम्र है तो दस फीट आपको दस मिनट में आपको दौड़ना है सोलह सौ मीटर, आठ फीट दौड़ना है, आठ फीट का लॉन्ग जंप है और ढाई फीट का आपका हाई जंप है। तो ये महिलाओं के लिए था। महिलाओं के लिए आइए फिजिकल मेजरमेंट की बात करते हैं। तो आपके लिए हाइट कितनी है, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर की हाइट है। फिर पहाड़ी क्षेत्रों के लिए दो सेंटीमीटर छूट दी जाएगी। इसी प्रकार की छूट S C S T candidate महिला कैंडिडेट के लिए है, यानी कि महिला हैं अगर आप तो एक सौ पचपन सेंटीमीटर है आपका, तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो आप मेज़र कर लें।
ठीक है, आइए मेडिकल स्टैंडर्ड की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। तो आपका six by twelve without glass होना चाहिए, should be in sound state of health, आप परफेक्ट माने जा सकते हैं। छः बाई बारह का है अगर आपका, क्या बिना चश्मे के दोनों आँख तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। टैटू के लिए बात हो रही है तो टैटू का फैशन ज़्यादा चल रहा है, तो इसलिए टैटू को देखना ज़रूरी है। टैटू डिपिक्टिंग रिलीजियस सिंबल और figure and the name as followed in Indian army shall be permitted. अगर आपका किसी धर्म से जुड़ा हुआ है या अगर आपने आर्मी का या अपना नाम लिखवाया हुआ है तो इसको परमिट किया जा सकता है। Locations tattoos marked on traditional sites of the body like inner aspects of forearm, यानी कि आपके बाँह के ऊपर का होगा ना होगा, लेकिन लेफ्ट आर्म पर, सिर्फ आपके बाएं बाजू पर होगा तो चलेगा। बीइंग नॉन सैल्यूटिंग लिम्ब और dorsum of the hands shall be allowed. उसके अलावा अगर कहीं है, मान लीजिए घुटना पर है या कहीं अदर जगह है तो नहीं अलाउ होगा, वो आपका कहाँ से होना, केहुनी से ऊपर चलेगा। Size must be less than one by fourth of the particular part, एक बटा चार से आ, कम ही होना चाहिए वो जो टैटू का भाग है, ज़्यादा नहीं, जो आजकल खिलाड़ी लोग बना लेते हैं पूरे पूरे बाँह पैर सब जगह बना लेते हैं। चलिए, आपका क्या होना चाहिए एडमिशन सर्टिफिकेट के लिए आपका आधार होना चाहिए, प्रिंट ई आधार या वोटर आईडी चलेगा, driving licence, PAN card, passport, ID passport, ये सब आपका क्या चलेगा। आप जब आ, पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटोग्राफ जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो इन चीज़ों में से आप आ, एक ओरिजिनल photo valid photo ID, यानी कि इसमें से कोई एक ले सकते हैं जिसमें फ़ोटो हो, और दो फ़ोटो अलग से आपको लेकर जाना होगा एग्जामिनेशन सेंटर पे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो ये खैर बात की बात है, चलिए इतना डीपने में नहीं जाएंगे। कुछ और इससे जुड़ी हुई क्या है, अगर मान लीजिए टाई केसेस है तो जो मार्क्स है आपका आ, उस अगर वो टाई हो जाता है तो पहले क्या किया जाएगा, आपका marks in part A, part A में उस पर फोकस किया जाएगा, नहीं तो डेट ऑफ बर्थ पे दिया जाएगा। उसके बाद जो ओल्डर कैंडिडेट होंगे उनको प्लेस्ड किया जाएगा, और उससे भी नहीं होगा तब अल्फ़ाबेटिकली, अगर दोनों कॉमन मिल जाता है, डेट ऑफ बर्थ भी कॉमन हो जाता है, तो अल्फ़ाबेटिकली कैंडिडेट में जो पहले आएंगे उनको ये सीट दे दी जाएगी। ठीक है, ये इंस्ट्रक्शन है कि आप क्या करें, फॉर्म फिलअप करने से पहले ये पूरी जानकारी आप सुनिश्चित कर लें।
ठीक है, फ़ी पेमेंट तो बिल्कुल कर देंगे, फ़ी पेमेंट नहीं होने से आपका एप्लीकेशन सबमिट नहीं होगा। चलिए रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, तो रजिस्ट्रेशन के लिए आपको क्या करना है, मोबाइल नंबर के थ्रू ओटीपी आएगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन आप कर लें अगर पहली दफ़ा आप एसएससी पर रजिस्टर हो रहे हैं। उसके बाद ईमेल आईडी दें, उसको भी वेरीफाई कर लें, और उसके बाद आधार नंबर फिलअप करें और इसके हो जाने के बाद आप किसी भी आधार या वोटर आईडी कार्ड के नंबर या पैन या पासपोर्ट किसी से भी आप लॉगिन कर सकते हैं। ब्लड फ़ोटो नहीं चलेगा, फ़ोटो कितना से कितना लगेगा और फ़ोटो का साइज़ जो है वो 20 के बी से 50 के बी के बीच होना चाहिए और रिसेंट फ़ोटो होना चाहिए। कोशिश कीजिएगा कि हाल का खींचा, हाल ही में खींचा हुआ फ़ोटो आपका अपलोड होना चाहिए और सिग्नेचर आपका 10 से 20 के बी जे पी ई जी फॉर्मेट में ही दीजिएगा। ठीक है, चलिए इस प्रकार से आप फॉर्म फिलअप कर लें और हमारी तरफ से आपका अग्रिम शुभकामनाएं। और ये आप देख सकते हैं किस तरह से आपका फॉर्म फिलअप होगा। Screenshot of one time registration, देखिए do you have Aadhaar card, तो आप यस कीजिएगा, लिखिएगा हाँ आधार है, आधार नंबर दीजिएगा और वेरीफाई कर लीजिएगा आधार, या अगर आप वोटर आईडी से करना चाहते हैं वोटर आईडी से कर लेंगे, फिर उसको वेरीफाई कर लेंगे। तो ये देखिए आपका स्पेसिमेन दिया हुआ है, यहाँ से आपका क्या होगा, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और धीरे धीरे आप इस तरह से आगे बढ़ेंगे। आप अपने से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, बस आपके पास क्या होना चाहिए, फ़ोटो 20 के बी से 50 के बी के बीच का होना चाहिए और पेमेंट करने आता हो आपको, पेमेंट करना बहुत ईजी है, आप स्टेप बाय स्टेप करेंगे तो सब कर लेंगे ईजिली से। खुद से करिए, आत्मनिर्भर बनिए, आत्मनिर्भर भारत बनिए, आत्मनिर्भर भारत का संकल्पना को पूरा कीजिए। ठीक है, चलिए ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आई होप आपको ये समझ में आया होगा, ये वैकेंसी है आपके लिए। तो अब की बार वर्दी तो हार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। और आप हमारे चैनल The Knowledge Care को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हमारा Facebook Page से भी जुड़ सकते हैं आप, the knowledge care Facebook page, वहाँ पे आप फॉलो करें, वहाँ हमारे बहुत सारे स्टडी मटेरियल अवेलेबल हैं। इसके अलावा आप हमारे Telegram channel the knowledge care को भी फॉलो कर लें, वहाँ भी ढेर सारे मटेरियल अवेलेबल हैं। ठीक है, धन्यवाद।